Welcome friends, हम सबको UPSC EPFO का exam date जानने की इच्छा है। हम लोग exam date क्यों जानना चाहते हैं? क्योंकि अगर exam date नहीं पता होगा तो ये कैसे पता चलेगा कि एग्जाम कितने महीनों बाद है, और अगर हमें ये नहीं पता होगा कि exam date कितने महीनों बाद है तो ये कैसे फिगर आउट करें कि हमें अपना सिलेबस पूरा करने के लिए हमारे पास कितना समय है, कितने महीने हमारे पास हैं अपना सिलेबस खत्म करने के लिए। सो गाइस, इस exam date वाली स्टोरी को डीमिस्टिफाई करने से पहले मैं आपको एक कहानी सुनाना चाहता हूं, ठीक है। तो कहानी क्या है कि यूपीएससी में एक मीटिंग हो रहा है। ओके, मीटिंग किस लिए हो रहा है? EPFO का exam date डिसाइड करने के लिए। सो मीटिंग का चेयरमैन कौन है? सो यूजुअली मेरा ऐसा गेस है कि शायद यूपीएससी में एक ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल का ऑफिसर है जो इस वाली मीटिंग में डिसाइड कर रहा होगा कि exam date कब होना चाहिए। ज्वाइंट सेक्रेटरी कौन होता है? सो अप्रोक्सीमेटली जिसने भारत सरकार में जो बीस बाईस साल पहले आईएएस बना होगा तो वो आज के दिन शायद ज्वाइंट सेक्रेटरी के लेवल के आसपास होगा। सो मीटिंग में ज्वाइंट सेक्रेटरी साहब जी हैं और शायद एक दो डिप्टी सेक्रेटरी बैठे हैं, एक दो सेक्शन ऑफिसर ही बैठे हैं और शायद एनआईसी के एक दो लोग बैठे होंगे, और ये लोग बैठ के डिसाइड कर रहे हैं कि EPFO का exam date कौन सा होगा, ठीक है। अब हाइपोथेटिकली ज्वाइंट सेक्रेटरी साहब बोलते हैं कि हम 10 सितंबर को ये वाला एग्जाम कर लेते हैं, ओके। और बताओ, सो ज्वाइंट सेक्रेटरी साहब बोलते हैं कि 10 सितंबर का हम ये वाला एग्जाम कर लेते हैं। अब 10 सितंबर को करने के लिए बताओ क्या तैयारियां करनी है, क्या करना है, let's have this meeting and decide कि उसके लिए हमें क्या-क्या प्रिपेयर हमें करना है, ठीक है। अब उसमें क्या होता है, इसी मीटिंग में एक बिल्कुल फ्रेशली ज्वाइंड अभी एक सेक्शन ऑफिसर भी है जिसने अभी भी नया नया नौकरी लगा है और एग्जाम एग्जाम पास करके मेहनत करके वो आया है और इसी मीटिंग में वो भी बैठा है। सो सेक्शन ऑफिसर बोलता है कि सर हम दस सितंबर को तो हम नहीं कर सकते सर पेपर। तो क्यों नहीं कर सकते भाई? फिर सेक्शन ऑफिसर ना एक वो निकालता है, सर मैंने ये ना यूपीएससी का कैलेंडर मैंने निकाला और इस वाले कैलेंडर में जो 10 सितंबर तो जो डेट्स यूपीएससी के आरटी एग्जाम्स की हैं उसमें 10 सितंबर तो सर पड़ता नहीं है, इसमें 2 जुलाई का डेट है, इसमें 20 अगस्त का है, आठ, 8 अक्टूबर का है, यही डेट है सर हमारे पास तो। और फिर ज्वाइंट सेक्रेटरी साहब उसको देख, उस, उसकी तरफ एक बार देखते हैं और 2 मिनट का पॉज लेते हैं और फिर बोलते हैं अच्छा ठीक है ओके। और फिर सामने जो दूसरे बैठे होते हैं डिप्टी सेक्रेटरी उनको बोलते हैं हाँ भाई बताओ 10 सितंबर को करने के लिए क्या-क्या तैयारियां करनी है, कितने स्कूल कितने सेंटर, वो सब हमें आप बताओ। सो गाइज ये वैल्यू है इस यूपीएससी के आरटी कैलेंडर का in deciding the dates of recruitment exam. इस तरह ये वाला चीज होता है। अब इस बात को समझने के लिए कि कैसे यूपीएससी का जो एनुअल कैलेंडर है that is a useless thing for deciding date of recruitment exam. अब आप लोग मेरी बात ऐसे तो मानोगे नहीं, तो हम क्या करते हैं, हम ना कुछ एग्जाम ही देख लेते हैं जो आजकल हुए हैं या हो चुके हैं या होने वाले हैं, ठीक है। तो इसके लिए मैं आपको एक, अ, Human Peritus की वेबसाइट पे एक पेज पे लेके चलता हूं और यहाँ expected exam date को लेके हमने एक पेज बनाया हुआ है, ठीक है। अब आप लोग क्या करो कि जो ये वाले जितने भी एग्जाम है ना, एक बार आप इनको देखो, ठीक है। ये जितने भी एग्जाम हैं एक बार आप इनको देखो। सो हम, हमने क्या लिखा कि एग्जाम का नाम लिखा है और वो एग्जाम किस डेट को हुआ, और फिर कि वो जो डेट है वो यूपीएससी के आरटी कैलेंडर में, अ, सॉरी, जो यूपीएससी के एनुअल कैलेंडर में आरटी के लिए रिजर्व डेट थी भी या नहीं, ठीक है। सो गाइस, 1 अप्रैल को अभी पेपर होने वाला है, फिर 2 अप्रैल को हो गया, दोनों कैलेंडर में नहीं है 2023 के। बाय the way, ये कैलेंडर देखना तो बड़ा ही आसान है, ये सारे कैलेंडर यूपीएससी की साइट पे अवेलेबल है। आप गूगल करोगे यूपीएससी एनुअल कैलेंडर, एकदम आपके सामने आ जाएगा। मैं आपको दिखा भी देता हूं, जैसे 2021 का कैलेंडर है ये, ठीक है। इसके बाद ये 22 का है, ये 23 का है, ये आप कोई भी गूगल करके आप देख लीजिएगा। सो कमिंग बैक, अभी जो पेपर होने वाला है वो है 1 अप्रैल को, ये कैलेंडर में है नहीं है। उसके बाद पेपर होगा 2 अप्रैल को, स्टोर ऑफिसर डीआरडीओ का, कैलेंडर में है नहीं है। इससे जो पहले पेपर हुआ वो हुआ 11 दिसंबर 2022 को, क्या वो कैलेंडर में है नहीं है। उससे पहले 28 अगस्त को हुआ, कैलेंडर में है नहीं है। उससे पहले 27 अगस्त हुआ, कैलेंडर में है नहीं है। 17 जुलाई वाला हुआ डिप्टी डायरेक्टर ईएसआईसी, वो भी कैलेंडर में नहीं है। Deputy central intelligence officer IB के लिए एग्जाम हुआ 16 अक्टूबर को 2022 को, क्या वो कैलेंडर में था? वो भी नहीं था। सो गाइस, इंसिडेंटली, इंसिडेंटली पिछले 10 महीने में यूपीएससी ने जितने भी रिक्रूटमेंट एग्जाम किए हैं उनमें से एक भी उसके कैलेंडर में रिजर्व डेट नहीं है, एक भी उसमें डेट नहीं है। सो गाइस, इससे हम क्या समझ सकते हैं? सो, इससे हम ये आपको बिल्कुल नहीं कह रहे हैं कि कैलेंडर वाली डेट को एग्जाम नहीं होगा। इससे हम लोग ये कह रहे हैं कि probability of EPFO exam being conducted on a reserved date in, uh, annual calendar is same as probability कि वो किसी और दिन हो। या फिर दूसरे शब्दों में अगर हम कहें, यूपीएससी जब अपना डेट डिसाइड करता है तो वो इस कैलेंडर को देखता भी नहीं है। अगर बाय चांस डेट पड़ गई तो पड़ गई, ठीक है, अदरवाइज they don't care. बाकी जो रेगुलर एग्जाम है, NDA, CDS, civil services, engineering services, उनमें ठीक है, उनमें सब होता है। और ये सब आप खुद भी करके देखो। बाय the way, ये तो इंसिडेंटली ऐसा हुआ कि पिछले 10 महीने में एक भी पेपर डेट को, अ, डेट को नहीं हुआ। ऑफ कोर्स एक आधा हो भी सकता है, ऐसा नहीं कि होगा ही नहीं, जिद, उनको कोई जिद नहीं है कि उन्हें करना ही नहीं है डेट को, बट बाय चांस हो गया तो हो गया, otherwise they do not care.
सो गाइस, पहला कंक्लूजन कि अगर हम अपना exam date यूपीएससी के कैलेंडर को लेके डिसाइड कर रहे हैं तो फिर हमें अपने विचारों पे एक बार दोबारा से विचार कर लेना चाहिए कि ये क्या मतलब यूजलेस चीज हम लोग कर रहे हैं। सो सबसे पहले तो इस यूजलेस इस यूजलेस आरटी कैलेंडर को हम, सॉरी, इस यूजलेस एनुअल कैलेंडर को हमारे EPFO के डेट के लिए हम इसे साइड में रख देते हैं। It has zero value. So guys आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अब अगर मुझे, अब अगर मुझे आ, अपना डेट पता ही नहीं है और calendar is also calendar is also useless, तो मैं प्लान कैसे करूं? मैं कैसे प्लान करूं कि मेरे पास कितना समय है अपना तैयारी करने का? और हमें भी नीड है इस चीज की। लाइक हम लोग जो आप लोगों का भी लाइव क्लासेस शुरू किए हैं EPFO का, हमें भी प्लान करना है कि कितने महीने में सिलेबस हम लोग खत्म करेंगे। तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं कि हम ना प्रीवियसली यूपीएससी का थोड़ा ट्रेंड देख लेते हैं कि यूपीएससी फॉर्म निकालने के बाद और एग्जाम कंडक्ट करने के बीच में मोटा-मोटा कितने महीने का समय लेता है। So, so the time between notification and the time between exam date मोटा-मोटा क्या है, और देखते हैं कि उससे हम कुछ आ, सीखने की कोशिश करते हैं। So again I am taking you on the same page, हमारा जो वेबसाइट है Human Peritus उसी पे आपको लेके जाता हूं मैं, ठीक है। और हम लोग देखते हैं कि क्या ट्रेंड रहा है यूपीएससी का। सो गाइज, हम लोगों ने पंद्रह से बीस एग्जाम हम लोगों ने देखे हैं कि जो पिछले कुछ दिनों में हुए हैं, और मैं आपको ये दिखा देता हूं। सो, अगर आप देखोगे पहला कॉलम क्या है कि एग्जाम का नाम, दूसरा कॉलम क्या है कि किस महीने में उसका नोटिफिकेशन आया, थर्ड कॉलम क्या है कि उसका एग्जाम किस महीने में हुआ, फोर्थ कॉलम क्या है the gap between notification and exam date. जैसे कि स्टोर ऑफिसर डीआरडीओ का नोटिफिकेशन आया फरवरी 2022 में, exam date है अप्रैल 2023, 2 अप्रैल को पेपर है ये, ये 14 महीने बाद हुआ। सिमिलरली वाइस प्रिंसिपल जीएनसीटीडी के लिए डेट ऑफ नोटिफिकेशन था मई 22 और एग्जाम का डेट कब है, कब हुआ ये दिसंबर 22 में हो गया, तो ये 7 महीने बाद ये पेपर हुआ। तो ऐसे एक एक करके हमने जितने भी हमें मिले पिछले 15-20, ताकि हमारे पास एक रीजनेबल डेटा सेट हो, हमने सबका एक एक करके निकाला और ये आपके सामने है। अब इस वाली लिस्ट में जो कम से कम टाइम है जब पेपर हुआ है between notification and exam date, वो नंबर है 5 महीने, ओके। और ज्यादा से ज्यादा कितना टाइम है, मैक्सिमम लिमिट क्या है, मैक्सिमम लगा लीजिए आप 12 महीने के आसपास। सो 5 से 12 महीने, एक एंट्री उन्नीस महीने वाली भी है हमारी टेबल में, लेकिन जो EPFO का पुराना पेपर हुआ था, लेकिन that was because of Covid की लॉकडाउन वगैरह हुआ तो इसलिए हुआ। तो आउटलायर वैल्यू है, इसको हम अपने डिस्कशन से हटा देते हैं। बट अगर बाकी हम डेटा देखें तो पाँच से बारह महीने के बीच में समय लिया यूपीएससी ने नोटिफिकेशन आने के बाद और एग्जाम कंडक्ट करने से पहले। अब इसका हम क्या करें, हम इससे क्या कंक्लूड कर सकते हैं? सो, पहली बात तो ये कि अगर हम मोटा-मोटा देखें कि हमें वी होप कि हमें अपना तैयारी करने के लिए पांच छह महीने तो मिनिमम मिलेगा। मिनिमम का मतलब क्या है कि इतना तो होगा ही, इससे ज्यादा भी हो सकता है, पांच छह महीने तो हमें मिनिमम मिलना ही चाहिए। ऑफ कोर्स अनलेस कुछ ऐसा इमरजेंसी आ जाए कि EPFO का सेंट्रल पीएफ कमिश्नर या मिनिस्ट्री ऑफ लेबर के सेक्रेटरी साहब यूपीएससी के दरवाजे पे खड़े हो जाएं कि चेयरमैन साहब पेपर कराइए, हम मर गए, हमें ऑफिसर चाहिए, हमसे काम नहीं हो रहा है, तो फिर तो सब कुछ संभव है मोदी जी के राज में। Unless if this is a usual course of business, तो हमें पांच से छह महीने तो हमें कम से कम मिलेगा ही, ठीक है। अगर एवरेज देखें तो सात से आठ महीने, लेकिन मैं कम से कम पे जाता हूं। सो, क्योंकि इस एनालिसिस, एनालिसिस से पता चलता है कि पांच से छह कम से कम महीने हमें क्या करना चाहिए, हमें अपना सिलेबस खत्म करने का प्रयास करना चाहिए साढ़े चार, चार महीने के आसपास, चार साढ़े चार महीने के आसपास हमें कोशिश कर रही है हमें अपना सिलेबस खत्म कर ले। हमने भी इस तरह बनाया है, अभी बीस मार्च से क्लास शुरू किया है, हमारा प्लान है कि पंद्रह जुलाई तक हम अपना सिलेबस खत्म कर लेंगे। मोटा मोटा हमने ये प्लान अपना बनाया जो Coaching Classes हम लोगों ने जो शुरू की है। सो चार साढ़े चार महीने में सिलेबस खत्म कीजिए। उसके बाद जो अगर एग्जाम पांच छह महीने में भी होता है, जो कि मिनिमम टाइम है, तो एक डेढ़ महीना थोड़ा हमें रिवीजन के लिए मिल सकता है। उसके बाद जो भी है गुड फॉर अस, उसके बाद जितना भी एक्स्ट्रा टाइम है उसे हम अपने रिवीजन के लिए या चीजों को पक्का करने के लिए, दोबारा तीन बार पढ़ने के लिए उसको हम प्रयोग कर सकते हैं। सो गाइज ये वो है कि जो डुएबल है और जो प्रैक्टिकल है और जो हमें बेस्ड ऑन डेटा दिखता है। ऑफ कोर्स इस सारे डिस्कशन की तीन समरी हैं। समरी नंबर वन कि यूपीएससी का रिक्रूटमेंट जो कैलेंडर है, सॉरी यूपीएससी का जो एनुअल कैलेंडर है, ये बिल्कुल यूजलेस है, इसको देखना भी पाप है। कंक्लूजन नंबर टू, ऐसा कुछ भी नहीं है कि जो हमें एग्जैक्ट exam date प्रेडिक्ट करवा दे। Conclusion number three, based on previous history, जितने भी यूपीएससी के रिक्रूटमेंट एग्जाम हुए हैं उससे पता चलता है कि पांच से बारह महीने के बीच में कहीं टाइम होता है, एंड देयरफॉर हमें अपना तैयारी इस तरीके से करना चाहिए कि हम चार से साढ़े चार महीने के अंदर हम अपना सिलेबस खत्म करने का हम अपना प्लान बना लें। This is best you can do. In fact let's be let's be realistic, this is the only thing which you can do. इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन है भी नहीं। So guys that's all about the exam date. अब हम लोग क्या कर रहे हैं, on every Thursday at nine PM we are conducting an online session इन्हीं सभी सवालों को एड्रेस करने के लिए।
सो, इस वाले सेशन को जो हर हफ्ते रात को नौ बजे होगा on Thursday, you can ask anything. आपको सिलेबस के बारे में कुछ पूछना है, आपको सिलेबस के अंदर जाके किसी सब टॉपिक के बारे में कुछ भी डिस्कस करना है, यू आर वेलकम। आपको एग्जाम के बारे में, एग्जाम पैटर्न के बारे में कुछ पूछना है, आपको expected exam date या फिर cut off, difficulty level, weightage of topics कुछ भी डिस्कस करना है, यू आर वेलकम। आपको हमारे कोर्स के बारे में कुछ पूछना है, you are welcome. So guys, anything APFC और EO/AO के एग्जाम को लेके आपके मन में अगर कोई भी सवाल है, आपको प्रिपरेशन में कोई भी चैलेंज फील हो रहा है कि हम क्या करें, क्या नहीं करें, क्या छोड़ दें, क्या जरूरी है, क्या नहीं है, anything which you are feeling, you are welcome. हर एक थर्सडे को रात को नौ बजे। सो गाइज, इस वाले वीकली सेशन को ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है, Human Peritus की वेबसाइट पे जाना है। On the home page itself there is a link APFC and EO ask anything session, इसको आप क्लिक करोगे and you can join it. So guys, see you there हर एक थर्सडे को रात को नौ बजे।